Hello everyone, welcome to allen digital. आज जो इंटरेस्टिंग पार्ट अपने लोगों को डिस्कस करना है वो है आपका अर्थ मैग्नेटिज्म। और अर्थ मैग्नेटिज्म के अंदर जो पार्ट हमें डिस्कस करना है वो है आपका रिगार्डिंग मेरिडियंस, कि इन मेरिडियंस को हम ड्रॉ कैसे करते हैं। दो तरह के मेरिडियंस होते हैं, हमें बेसिकली ये डिस्कस करना है कि ये किस किस तरह के मेरिडियंस होते हैं, हम इन्हें कैसे ड्रॉ करते हैं और ये क्या-क्या इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशंस कन्वे करते हैं। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो अगर मेरिडियंस के बारे में डिस्कस करना शुरू कर रहे हैं तो सबसे पहला meridian जो अपन को डिस्कस करना होता है वो क्या होता है, आपका geographic meridian होता है। geographic meridian क्या होता है? सिंपल डेफिनेशन है, it is a vertical plane which contains geographical axis. ठीक है, तो क्या बोलेंगे, it is a vertical plane which contains geographical axis. आप लोगों को यहाँ दिख रहा होगा कि मैंने एक अर्थ का डायग्राम बना रखा है और यहाँ पर geographical एक्सिस मार्क करा हुआ है। अब geographical एक्सिस अर्थ को जिन दो पॉइंट्स पे कट करते हुए जाता है वो आपके ज्योग्राफिकल नॉर्थ और ज्योग्राफिकल साउथ पोल हो जाते हैं। तो I can say कि ये हमेशा ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल होगा और ये हमेशा आपका ज्योग्राफिकल साउथ पोल होगा। अब मुझे डेफिनेशन के हिसाब से ये कहा गया है कि एक ऐसा वर्टिकल प्लेन कंसिडर करना है जो हमेशा आपके ज्योग्राफिकल एक्सिस को कंटेन करेगा। ठीक है, तो अगर मैं उस प्लेन को यहाँ पर आपको ड्रॉ करके दिखाऊं तो वो कुछ इस तरह का होगा। आप यहाँ देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने ये जो प्लेन ड्रॉ करा है it contains this geographical axis, that is why इसको अपन क्या बोल देंगे यहाँ पर, geographical meridian बोल देंगे। ठीक है, नाउ अब एक चीज नोटिस करो आप कि जब मैं इस प्लेन को आपके अर्थ के through along the geographical axis pass करूंगा तो मुझे हमेशा आपके इस प्लेन पर एक सर्कल बनता हुआ दिखेगा, और वह किस तरह का होगा, वो कुछ इस तरह का सर्कल बनता हुआ दिखेगा। आप देख सकते हो यहाँ पर कि ये जो सर्कल है वो हमेशा आपके geographical meridian में ही लाई करता है। तो कई बार क्या होता है, हमें जहां पर भी ये सर्कल बनता हुआ दिखता है हम ये कह देते हैं that this circle represents geographical meridian, क्योंकि ये जो सर्कल का प्लेन है और ये आपका जो वर्टिकल प्लेन आपने मार्क किया है अगर वो सेम है तो हम इसे भी अपना geographical meridian बोल सकते हैं। ठीक है, तो इन सिंपल वर्ड्स हम ये बोल सकते हैं कि एक ऐसा वर्टिकल प्लेन जो हमेशा आपके ज्योग्राफिकल एक्सिस को कंटेन करेगा उससे ही अपन हमेशा अपने geographical meridian से दिखाएंगे। चलिए ठीक है, अगला आता है आपके पास magnetic meridian. अब ये magnetic meridian क्या है, बिल्कुल सेम डेफिनेशन है जैसा आपका geographical meridian का चलता है। ठीक है, magnetic meridian के लिए अपन को ये बोलना होता है it is a vertical plane which contains magnetic axis. ठीक है, तो यहाँ पर वापस एक अर्थ का डायग्राम बना रखा है। अब की बार यहाँ पर अपन ने एक magnetic एक्सिस ड्रॉ किया है। अब magnetic एक्सिस हमेशा आपके अर्थ को जिन दो पॉइंट्स पे कट करेगा वो हमेशा कौन से होते हैं, ये होगा आपका मैग्नेटिक नॉर्थ और ये होगा आपका मैग्नेटिक साउथ। ठीक है, तो मुझे एक ऐसा वर्टिकल प्लेन बनाना है जो हमेशा आपके इस magnetic एक्सिस को कंटेन करता हो। ठीक है, तो अगर मैं इस वर्टिकल प्लेन को यहाँ ड्रॉ करके दिखाऊं तो वो कुछ इस तरह का दिखाई देता है मुझे।
And very clearly we can say कि ये जो वर्टिकल प्लेन आपने बनाया है इसमें आपका ये येलो कलर का जो मैग्नेटिक एक्सिस मैंने ड्रॉ किया है वो लाई करता है। ठीक है, नाउ व्हाट हैपेंस, अपन को यहाँ पर वापस से वही चीज ऑब्जर्व हुई है जो प्रीवियस केस में ऑब्जर्व हुई थी कि जैसे ही मैं आपके इस प्लेन को along the magnetic axis through the earth pass करूंगा, हमेशा मुझे यहाँ पर वापस आपके इस प्लेन पर एक सर्कल बनता हुआ दिखेगा। और अगर उस सर्कल को मैं यहाँ ड्रॉ करके दिखाऊं तो वो इस तरह का आ जाएगा। अगेन वही चीज़ बोलेंगे, अगर हम इस सर्कल को देख पा रहे हैं और इस सर्कल को किसी जगह पर ऑब्जर्व कर रहे हैं तो हम इस सर्कल को भी अपना magnetic meridian बोल सकते हैं। ठीक है, तो ये हो गया मेरे ज्योग्राफिकल meridian और magnetic meridian का डेफिनेशन। ठीक है, अब हमें इन्हें ड्रॉ कैसे करना होता है किसी पर्टिकुलर पॉइंट पर, तो उसके लिए अपन एक सिचुएशन लेकर आते हैं और उसी सिचुएशन के बेसिस पर हमें और भी इंफॉर्मेशन जो इंपॉर्टेंट है वो निकल के दिख जाएगी। चलिए शुरू करते हैं। सो, सबसे पहले हमें यहाँ पर ये देखना है कि हम अपने अर्थ पर एक पॉइंट लोकेट करेंगे जिस पॉइंट पर मुझे आपके ये मेरिडियंस ड्रॉ करने हैं। तो चलो अपनी कहानी शुरू करते हैं। सबसे पहले अर्थ को लेकर आ जाते हैं। ठीक है, अगर ये आपका अर्थ है तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर अपना एक्सिस ड्रॉ करके दिखा दिया है। ये आपका कौन सा एक्सिस होगा भाई? ज्योग्राफिकल एक्सिस होगा, क्योंकि मैंने एन जी और एस जी यहाँ पर रिप्रेजेंट कर रखे हैं और ये क्या रिप्रेजेंट करते हैं भाई? ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल और ज्योग्राफिकल साउथ पोल। ठीक है, अब मैं थोड़ा सा इस फिगर को जूम अप करता हूं और अल्टीमेटली मैंने यहाँ पर एक बंदे को एक टास्क दे रखा है। टास्क ये है कि उसे अपनी लोकेशन से ज्योग्राफिकल नॉर्थ तक पहुंचना है। अच्छा, कई जगह पर इस ज्योग्राफिकल नॉर्थ को आप ट्रू नॉर्थ से भी बेसिकली आइडेंटिफाई करते हो। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हमारा यहाँ पर ऑब्जेक्टिव क्या है? मैंने यहाँ पर एक बंदा असाइन करा हुआ है और उसका काम यहाँ पर यह है कि उसे हमेशा सीधे सीधे ज्योग्राफिकल नॉर्थ पहुंचना है। ठीक है, तो हमने कहा कि अगर आपके इस बंदे को जो यहाँ बैठा हुआ है, अगर इस बंदे को ज्योग्राफिकल नॉर्थ तक डायरेक्टली पहुंचना है तो उसे जो रास्ता लेना चाहिए वो हमेशा कैसा होना चाहिए? वो कुछ इस तरह का होना चाहिए। ठीक है, अब सबसे पहले आप मुझे ये बताओ कि ये जो रास्ता मैंने यहाँ पे ड्रॉ किया है, क्या ये on the surface of the earth draw किया है क्या? यस। तो क्या ये स्ट्रेट है कि कर्व्ड है? ये कर्व्ड बनेगा। चलिए कोई दिक्कत नहीं है। तो मैंने कहा कि अगर इस बंदे को यहाँ तक अपने डेस्टिनेशन तक पहुंचना है, दैट इज ट्रू नॉर्थ तक पहुंचना है, दैट इज ज्योग्राफिकल नॉर्थ तक पहुंचना है, तो उसे जो रास्ता लेना चाहिए था वो हमेशा ये होना चाहिए। ठीक है, अब ये बंदा थोड़ा शाना निकला। इसने कहा कि भाई मैं आपकी बात नहीं मानूंगा, मैं हमेशा एक कंपास यूज करके अल्टीमेटली अपने डेस्टिनेशन पे पहुंचूंगा। तो इसने अपने हाथ में एक कंपास ले लिया है और उसने ये कहा कि कंपास का नॉर्थ टिप मुझे जहां जहां पॉइंट करके दिखाएगा मैं उस रास्ते को फॉलो करते हुए चलूंगा। अगर इसने ऐसा किया तो क्या हुआ, कंपास के नीडल को फॉलो करते हुए वो बेसिकली इस पॉइंट पर पहुंच गया। अब ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि सर हमें ये पता है कि कंपास का जो नॉर्थ टिप होता है वो हमेशा जिस भी डायरेक्शन को पॉइंट करेगा वो आपका मैग्नेटिक नॉर्थ होता है। तो इसका मतलब अगर कंपास का ये रेड टिप हमेशा आपके नॉर्थ एंड को रिप्रेजेंट कर रहा है तो ये आपको आपके मैग्नेटिक नॉर्थ पर ले जाएगा और ये आपको आपके मैग्नेटिक नॉर्थ पर ले गया है।
ठीक है, तो हम पहुँचना कहाँ चाहते थे? ज्योग्राफिकल नॉर्थ, लेकिन हमारे कंपास ने हमें कहाँ पहुँचा दिया है? मैग्नेटिक नॉर्थ। ठीक है, अब एक ही पॉइंट पर बैठ के मैंने यहाँ पर आपके दो डायरेक्शंस ड्रॉ करके दिखाए। ठीक है, तो थोड़ी देर के लिए अगर मैं आपके इस लोकेशन को पॉइंट पी से मेंशन कर देता हूँ तो मैं यहाँ ये बोल सकता हूँ कि पॉइंट पी से मैंने यहाँ पर दो रास्ते ड्रॉ किए हैं। एक रास्ता अगर मैं फॉलो करता हूँ तो वो मुझे हमेशा अपने ट्रू नॉर्थ की तरफ लेकर जाता है, और एक रास्ता अगर मैं लेकर जाता हूँ तो वो हमेशा मुझे north obtain by the compass की तरफ लेकर जाता है। ठीक है, इन दोनों के बीच में हमेशा जो एंगल बनता है, that is in दोनों पाथ के बीच में जो एंगल बनेगा उसे आप हमेशा क्या बोलते हो? फाई से रिप्रेजेंट करते हैं। और इस फाई को अपन हमेशा किससे आइडेंटिफाई करते हैं? This is known as magnetic declination. इसे हमेशा क्या बोला जाता है? magnetic declination बोला जाता है। तो इन सिंपल वर्ड्स अगर हमसे कोई पूछे कि आपके इस magnetic declination का डेफिनेशन क्या होगा, तो हम हमेशा क्या बोलेंगे? ट्रू नॉर्थ जो north obtain by the compass के साथ एंगल बनाता है उसे ही अपन हमेशा क्या बोलते हैं? magnetic declination बोलते हैं। ट्रू नॉर्थ हमेशा north obtain by the compass के साथ जो एंगल बना रहा है उसी को आप हमेशा क्या बोलेंगे? magnetic declination बोलेंगे। चलिए, हो गया मेरा काम। यहाँ से मुझे एक इंपॉर्टेंट टर्म के दर्शन हो गए हैं। ठीक है, अब क्या करता हूँ मैं, इस सिचुएशन को थोड़ी देर के लिए बाहर निकाल के लाता हूँ, क्योंकि हमसे इसको डिस्कस करेंगे तो हमें इसमें यहाँ पर एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है जिसके बारे में पता लगेगा। चलिए उसको देखते हैं। तो ये जो पॉइंट पी था, अगर मैं उसे यहाँ लोकेट करके दिखाऊं तो ये सपोज यहाँ बना दिया मैंने, ठीक है, ये आपका पॉइंट पी हो गया। अब पॉइंट पी से अगर आप चलते सही तरीके से तो आप कहाँ पहुँच जाते? अपने ज्योग्राफिकल नॉर्थ पोल पर पहुँच जाते। ठीक है, लेकिन अगर आपने कंपास फॉलो किया होगा तो आप कहाँ पहुँचे हो? मैग्नेटिक नॉर्थ को। तो मैं इसको एक डिफरेंट कलर से यहाँ पे रिप्रेजेंट कर देता हूँ कि हम अपने पॉइंट पी से जर्नी करके यहाँ पहुँचे हैं। This is magnetic north. ठीक है, चलिए अब यहाँ पर आपको बोला गया है कि हमेशा इन दो डायरेक्शंस के बीच का जो एंगल होता है वो हमेशा कौन रिप्रेजेंट करता है? फाई। ठीक है, तो उस फाई को रिप्रेजेंट कर देता हूं मैं यहाँ पर, और ये होगा आपका एंगल फाई। और मान लेते हैं कि इस फाई का वैल्यू कितना आ रहा है आपके पास, 20 डिग्रीज आ रहा है। ठीक है, तो आपको अपने इस पॉइंट पर एंगल ऑफ declination का वैल्यू पता लगा और उसका वैल्यू कितना बता दिया आपने, 20 डिग्रीज। अब इस पाथ पर जो रास्ता चल रहा होगा या इस पाथ पर जो बंदा चल रहा होगा उसे हमेशा अपने कोर्स में एक करेक्शन करना पड़ेगा, क्योंकि अगर उसे अपने इस डेस्टिनेशन पे पहुँचना है तो अगर वो सिर्फ यही पाथ फॉलो करता रहेगा, that is yellow वाला, तो वो अपनी सही जगह पे नहीं पहुँच पाएगा। तो वो हमेशा क्या करेक्शन करेगा, ध्यान से देखें। अगर मैं इस येलो वाले पाथ को कंसिडर करता हूँ, अगर मैं इस येलो वाले पाथ को कंसिडर करता हूँ तो मैं इस येलो वाले पाथ को कंसिडर करते हुए ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन बना लेता हूँ कि अगर ये सर मेरा मैग्नेटिक नॉर्थ डायरेक्शन है तो यहाँ पर ईस्ट होगा, यहाँ पर वेस्ट होगा।
ठीक है, दैट इज अगर मैं इस येलो लाइन को अपना रेफरेंस मान रहा हूं और इसे नॉर्थ डायरेक्शन मान रहा हूं तो इसे ईस्ट और इसे वेस्ट बोल सकता हूं। इसका मतलब ये हुआ कि अगर आप अपने येलो वाले पाथ पर हैं और अगर आप 20 डिग्री ईस्ट चले गए तो क्या आप अपने व्हाइट वाले पाथ पर आ जाएंगे? यस। और अगर मैं अपने व्हाइट वाले पाथ पर आ गया, इसका मतलब मैं अपने डेस्टिनेशन पर पहुंच जाऊंगा। सो पॉइंट यहां पर यह है कि आपको ये कोर्स करेक्शन करना ही पड़ेगा, नहीं तो आप अपने डेस्टिनेशन पर नहीं पहुंच पाएंगे। बात आ गई समझ में? चलिए ठीक है, मुझे अपने एंगल ऑफ declination का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। मान लेते हैं कि आप इस पॉइंट पर ये सब काम कर रहे थे। Let us consider कि मैं अपना ये जो काम है इस पॉइंट पर कर रहा हूँ और इस पॉइंट को मैं क्या बोल रहा हूँ भाई, पी डैश बोल रहा हूँ। अब जो प्रोसीजर आपने यहाँ पे किया था कि मैंने दो पाथ ऑब्टेन किए थे, उनके बीच के एंगल को फाइव बोला था, अगर मैं वही काम यहाँ पे करूँ तो कर सकते हैं। देखें, अगर मैं अपने पॉइंट पी डैश से सीधे सीधे ज्योग्राफिकल नॉर्थ को जाना चाहता तो क्या करता? सर मुझे हमेशा जो रास्ता लेना चाहिए था वो ये होना चाहिए था, लेकिन अगर मैं पॉइंट पी डैश पर बैठा हूँ और हमेशा एक कंपास यूज़ कर रहा हूँ तो कंपास को अगर मैं फॉलो करता हुआ जाऊँगा तो वो तो मुझे हमेशा मैग्नेटिक नॉर्थ लेकर जाएगा। इसका मतलब अब की बार आपका एंगल ऑफ declination क्या हमेशा फाइव डैश बनेगा क्या, ये वाला एंगल? यस। अब आप लोग ध्यान से देखकर बताओ, आपके एंगल ऑफ declination का वैल्यू आपके दोनों पॉइंट्स पर सेम है या डिफरेंट है? डिफरेंट है। हम यहाँ पर ये देख पा रहे हैं कि पॉइंट पी पर हमें जो एंगल ऑफ declination ऑब्जर्व हुआ था और पॉइंट पी डैश पर जो हमें एंगल ऑफ declination ऑब्जर्व हुआ है वो डिफरेंट है। इसका मतलब यहाँ पर यह है कि एंगल ऑफ declination का वैल्यू पॉइंट टू पॉइंट क्या होता है, वेरी करता है। अगर आप यहाँ पर डायग्राम के हिसाब से देख पा रहे हो तो ऑब्वियसली मैं यहाँ पर ये बोल सकता हूँ कि यहाँ मेरा angle of declination phi dash हमेशा आपके इस वाले एंगल ऑफ declination से क्या होगा, ज़्यादा आएगा। तो मुझे यहाँ पर ये पता लगा कि अगर आप अर्थ की सरफेस पर पॉइंट टू पॉइंट मूव करते हो, ऐसा करने से आपके इस एंगल ऑफ declination या फिर magnetic declination का वैल्यू क्या होता है, वेरी करता है। तो ये इंपॉर्टेंट बात थी जो मुझे अल्टीमेटली आपको इस फोटो से समझाना था। ठीक है, चलिए वापस अपने मुद्दे पर आ जाते हैं। सर हमारा मुद्दा क्या था? हमारा मुद्दा ये था कि हमें मेरिडियंस ड्रॉ करने थे। हमने उसके बारे में जो भी रामायण थी वो तो सब डिस्कस कर ली, पर उसे ड्रॉ कैसे करेंगे? तो उसे ड्रॉ कैसे करेंगे, इसी डायग्राम की हेल्प से करेंगे। ठीक है, चलिए वापस अगर मैं अपने पॉइंट पी पर आ जाता हूं तो मैंने आपको बोला था कि पॉइंट पी से हमने दो रास्ते बनाए हैं। एक रास्ता हमें सीधे सीधे ज्योग्राफिकल नॉर्थ पे ले जाता है। एक काम करते हैं, जैसे ही आपने अपना जर्नी पॉइंट पी से टुवर्ड्स ज्योग्राफिकल नॉर्थ करना करा होगा, तो मैं ये कह रहा हूं कि आप अपने पॉइंट पी से आपके ज्योग्राफिकल नॉर्थ पर जाइए और अराउंड द वर्ल्ड घूमकर वापस उसी पॉइंट पर आ जाइए। ठीक है, अगर आप ऐसा करोगे तो आपको हमेशा एक सर्कल बनता हुआ दिखेगा और वो सर्कल यहाँ पर हमेशा कैसा होगा, वो कुछ इस तरह का होगा। तो यहाँ पर मैंने एक ग्रीन कलर का सर्कल ड्रॉ किया है और ये ग्रीन कलर का सर्कल आपने कैसे मिला है, ये आपने हमेशा पी से लेकर एन जी वाले पाथ को फॉलो करते हुए अराउंड द वर्ल्ड घूमकर आए आप और अपने वापस पी पॉइंट पर आ गए, तब जाकर मिला है। अगर आप थोड़ा ध्यान से देखो तो इस ग्रीन वाले सर्कल में हमेशा आपका ये ज्योग्राफिकल एक्सिस लाई करेगा।
और अगर इस ग्रीन वाले सर्कल में हमेशा ये ग्रीन वाला axis that is geographical axis lie करता है, इसका मतलब इसे आपको हमेशा geographic meridian बोलना चाहिए। ठीक है, तो बन गया मेरा meridian मेरे पॉइंट पी पर। तो हमेशा geographical meridian की डेफिनेशन क्या देते थे आप? यही बोलते थे ना, it is a vertical plane containing geographical axis. तो ये एक वर्टिकल प्लेन मान सकता हूं मैं which is containing a geographical axis. अब अगर आपको प्रॉपर प्लेन ही देखना है तो आप इस सर्कल से पास होता हुआ प्लेन बना सकते हो, ठीक है। पर मैंने अभी आपको एक डिस्कशन में समझाया था कि आप वो प्लेन कंसीडर करो या उस प्लेन में जो सर्कल लाई करता है उसे कंसीडर करो, आप दोनों को ही geographical meridian बोल सकते हो, ठीक है। अब अगर इसी पॉइंट पर मुझे अपना magnetic meridian ऑब्टेन करना हो तो क्या कर सकता हूँ? एक और रास्ता है अभी मेरे पास, है ना। तो पॉइंट पी से अगर मैं एनएम की तरफ जाऊं, that is अपने कंपास के डायरेक्शन को फॉलो करते हुए चलूं और अराउंड द वर्ल्ड घूमकर आ जाऊं तो क्या होगा? तो सर अगर आप पॉइंट पी से एनएम की तरफ जाते हो और अराउंड द वर्ल्ड घूमकर वापस पॉइंट पी पर आ जाते हो, ऐसा करने पर फिर से आपको एक सर्कल मिलेगा, ठीक है। और वो सर्कल कैसा होगा? वो सर्कल कुछ इस तरह का बनेगा यहाँ पर, ठीक है। अब ये जो सर्कल मिला है आपको, ध्यान से अगर देखें आप तो मैं एक चीज़ बोल सकता हूँ कि इस सर्कल में हमेशा आपका magnetic नॉर्थ पोल लाई करता है और आपका magnetic साउथ पोल भी लाई करता है, ठीक है। तो अगर मैं एनएम के बिल्कुल सामने अगर SM that is magnetic south pole को लोकेट करता हूं तो मुझे यहाँ पर दिख रहा है कि ये जो लाइन बना रखी है मैंने वो हमेशा आपके magnetic एक्सिस को रिप्रेजेंट करता है। और अगर आप केयरफुली देखो तो I can say कि इस रेड वाले प्लेन में या फिर इस रेड वाले सर्कल में हमेशा आपका ये magnetic एक्सिस लाई करता है। और एक ऐसा वर्टिकल प्लेन जिसमें हमेशा आपका magnetic एक्सिस लाई करता था उसे आप क्या बोलते थे? Magnetic meridian बोलते थे। तो अब से मैं इस रेड वाले सर्कल को क्या बोल सकता हूँ? Magnetic meridian बोल सकता हूँ, ठीक है। तो यहाँ से मुझे अल्टीमेटली अपने दोनों मेरिडियंस मिल गए और इसके बेसिस पर मैंने यहाँ पर ये कह दिया कि मैं किसी भी पॉइंट पर अगर geographical और magnetic meridian बनाना चाहता हूँ तो मुझे हमेशा हमेशा ये प्रोसीजर फॉलो करना रहेगा, ठीक है। That is एक बात इस पाथ को पकड़ना रहेगा और एक बार अपने कंपास की हेल्प से जो पाथ मिलेगा उससे पकड़ना पड़ेगा, ठीक है। अब ये सब डिस्कशन करने के बाद जब मैंने इस पूरे डायग्राम को कंप्लीट किया तो मुझे यहाँ पर एक और ऑब्जर्वेशन दिख रहा है। आप सब लोग ध्यान से देखकर बताओ, क्या मैं ये बोल सकता हूँ कि magnetic declination is the angle between geographical meridian and magnetic meridian at this point P? बिल्कुल बोल सकते हैं, क्योंकि सर आपके ये जो दोनों सर्कल्स हैं उनके प्लेन के बीच का एंगल भी फाई है। इसका मतलब ये हुआ कि मेरे पास मेरे magnetic declination के लिए एक और पॉइंट आ गया कि magnetic declination is the angle between geographical meridian and magnetic meridian at a given point, ठीक है। तो अगर मुझे हमेशा अपने इस magnetic declination के रिगार्डिंग दो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स मिले हैं, that is दो डेफिनेशंस मिली है, तो वो क्या-क्या है लिख लेते हैं फटाफट। तो magnetic declination के लिए जो आपको सबसे पहला पॉइंट मिला था वो हमेशा क्या मिला था?
It is the angle between the true geographical north and the north shown by a compass needle. बिल्कुल यही चीज बोली थी मैंने आपको, ट्रू नॉर्थ और north obtain by the compass के बीच का जो एंगल होता है उसे ही magnetic declination बोला जाता है। ठीक है, अगर मैं इसे डायग्रामेटिकली रिप्रेजेंट करूं तो let us consider कि आपको एक डायरेक्शन दिखा रखी है और बोल रखा है कि यह geographical नॉर्थ है, आप इसे ट्रू नॉर्थ भी बोल सकते हो। ठीक है, तो मैंने इसको यहाँ पर ट्रू नॉर्थ भी बोलना शुरू कर दिया है, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, अब अगर अपन इसको यहाँ पर ट्रू नॉर्थ बोल रहे हैं, अगर अपन इसको यहाँ पर ट्रू नॉर्थ बोल रहे हैं तो आप मुझे बताइए कि ये डायरेक्शन तो मेरा कौन सा वाला हो गया, ट्रू नॉर्थ हो गया। अब इस पोजीशन पर मैंने कंपास रखा, कंपास को जैसे ही रखा उसका निडल एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में आ गया। अब जैसे ही आपका कंपास एक सर्टेन डायरेक्शन में पॉइंट हुआ तो मैंने कहा कंपास का नॉर्थ टिप तो हमेशा magnetic नॉर्थ को पॉइंट करता है। अगर ऐसा हुआ तो ये magnetic नॉर्थ डायरेक्शन हो गया, और इन दोनों डायरेक्शंस के बीच का जो एंगल होगा उसे आप हमेशा क्या बोलोगे, फाई बोल दोगे, that is angle of declination या फिर magnetic declination. ठीक है, तो true north and north obtain by the compass के बीच का जो एंगल होता है उसे ही magnetic declination कहा जाता है। ठीक है, अगला पॉइंट जो मेरे पास था वो क्या था कि हमेशा आपके दोनों मेरिडियंस के बीच का जो एंगल होता है वो भी अपन हमेशा magnetic declination बोल सकते हैं। That is it is the angle between geographical meridian and magnetic meridian at a given place. तो कोई दिक्कत नहीं है, मुझे अपना meridian वाला केस, geographical meridian वाला केस, magnetic meridian वाला केस अच्छे से क्लियर हो गया है, और मैं अपने magnetic declination को भी आराम से आइदर इस डेफिनेशन से और इस डेफिनेशन से देख सकता हूँ। ठीक है, नाउ एक चीज हमेशा याद रखें, जब भी आप डिक्लिनेशन मेजर करें, डिक्लिनेशन हमेशा एक रेफरेंस लाइन के रिस्पेक्ट में मेजर किया जाता है, और ये रेफरेंस लाइन हमेशा कौन सी लेते हो आप, आपका geographical नॉर्थ ले लेते हो आप। ठीक है, तो हमेशा आपका डिक्लिनेशन जो भी आप मेजर करते हो वो विद रिस्पेक्ट टू हमेशा ट्रू नॉर्थ डायरेक्शन होता है, that is geographical north होता है। ठीक है, एक एग्जाम्पल करते हैं और देखते हैं कि हमने जो भी पढ़ा है उससे हमें क्या समझ में आया है। चलिए देखते हैं। सो क्वेश्चन हमारे पास क्या आया है, if declination at a place is known to be 15 degrees east and a compass needle points as shown, then geographical north is represented by the direction numbered. Question आपको ये कह रहा है कि मुझे एक जगह पर हमेशा एंगल ऑफ declination क्या ऑब्जर्व हुआ है, 15 डिग्री ईस्ट ऑब्जर्व हुआ है। ठीक है, ये ऑब्जर्व हुआ है आपको। ठीक है, and a compass needle points as shown, तो कंपास नीडल का भी डायग्राम यहाँ पर बना रखा है, तो यहाँ पर कंपास नीडल का डायरेक्शन क्या है वो आपको ये बनाकर दे रखा है। तो ये जो एरो वाला साइन है ये हमेशा किसके लिए बना रखा है भैया आपने, कंपास वाले नीडल के लिए बना रखा है। ठीक है, अब आपको ये आइडेंटिफाई करना है कि 1 2 3 4 में से कौन सा डायरेक्शन हमेशा आपके geographical नॉर्थ को रिप्रेजेंट करेगा। तो मैंने कहा ये चारों ही मेरे आंसर हो सकते हैं क्योंकि मुझे चारों ही ऑप्शन दे रखे हैं, तो मैंने हर जगह एनजी मार्क कर दिया कि भाई ये सभी मेरे आंसर हो सकते हैं, मुझे इनमें से जो करेक्ट आंसर है वो आइडेंटिफाई करना है। अब मैंने आपको बोला था कि हमेशा आपका जो डिक्लिनेशन होता है वो with respect to true north, that is geographical north measure करते हो आप, ठीक है। तो geographical नॉर्थ से 15 डिग्री ईस्ट जाने पर मेरे कंपास का डायरेक्शन मुझे मिल जाना चाहिए। मेरी बात सुने, geographical नॉर्थ से 15 डिग्री ईस्ट जाने पर मुझे मेरे कंपास का डायरेक्शन मिल जाना चाहिए। चेक करते हैं, पहली वाली डायरेक्शन पर आते हैं। अगर पहले वाले डायरेक्शन की बात कर रहा हूं मैं, तो पहले वाले डायरेक्शन के हिसाब से अगर आप इसे अपना नॉर्थ डायरेक्शन मान रहे हैं तो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि ये ईस्ट होगा और ये वेस्ट होगा? बिल्कुल बोल सकते हैं। अगर आप बोल सकते हो तो क्या यहां से 15 डिग्री वेस्ट जाकर आपके कंपास का डायरेक्शन आ रहा है क्या? यस। तो इसका मतलब इसके रिस्पेक्ट में आपका एंगल ऑफ declination क्या निकल कर आया है? 15 डिग्री वेस्ट निकल कर आया है। पर मेरे को तो 15 डिग्री ईस्ट बोल रखा है, तो ये मेरा ऑप्शन नहीं होगा। सेकेंड वाले डायरेक्शन की तरफ आ जाता हूं। सेकेंड वाले डायरेक्शन में मैंने कहा कि अगर ये आपका नॉर्थ डायरेक्शन होगा तो यहां पर भी ईस्ट वेस्ट मार्क कर लो आप। तो भाई ये ईस्ट हो गया, ये वेस्ट हो गया। अब अगर यहां देखता हूं तो क्या मैं ये बोल सकता हूं कि अपने ट्रू नॉर्थ डायरेक्शन से 15 डिग्री ईस्ट जाने पर मुझे मेरे कंपास का ओरिएंटेशन, that is compass का डायरेक्शन मिल जाता है? यस। ध्यान से देखें, क्या आप अपने इस ट्रू नॉर्थ डायरेक्शन से 15 डिग्री ईस्ट जब गए तो आपको आपके कंपास का डायरेक्शन मिल गया? यस। तो यही मेरा करेक्ट आंसर होगा यहाँ पर, ठीक है। तो सेकेंड वाला जो डायरेक्शन है वो बिल्कुल करेक्ट है क्योंकि ये हमारे स्टेटमेंट को जस्टिफाई करता है। इसका मतलब हमारे इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा भाई? सेकंड ऑप्शन हो जाएगा। अब थर्ड और फोर्थ को तो आपको डिस्कस करने की जरूरत भी नहीं पड़ेगी क्योंकि आप खुद देखो थर्ड और फोर्थ के केस में जो आपका बेसिकली declination एंगल है वो 15 डिग्री तो बनेगा ही नहीं। तो यहाँ पर आपके इस क्वेश्चन में जो करेक्ट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा? सेकंड ऑप्शन हो जाएगा, ठीक है। Thank you so much.